धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
धाकड़ खबर के न्यूज़ से मैं आपके साथ हूं AKRAM REESKhan. एक तरफ नॉर्थ ईस्ट इंडिया की बेटी, जी हां, एक तरफ पूर्वोत्तर भारत की बेटी कह रही है कि आज देश में छप्पन इंच का सीना रखने वालों के राज में गाय की इज्जत ज्यादा है महिलाओं के मुकाबले। जैसा कि आप जानते हैं, गाय को गौ माता, गौ मैया और ना जाने क्या क्या बुलाया जाता है और बताया जाता है कि उसके अंदर तैंतीस हजार करोड़ देवी देवता वास करते हैं, तो उसकी इज्जत महिलाओं से ज्यादा है। यह कहना है पूर्वोत्तर की बेटी का। और दूसरी ओर नॉर्थ इंडिया, जिसे आप उत्तर भारत कह सकते हैं, जिसे आप हिंदी भाषी क्षेत्र कह सकते हैं, जिसे आप गाय गोबर गोमूत्र की राजनीति वाला क्षेत्र कह सकते हैं, जिसे आप हिंदू मुसलमान की राजनीति वाला क्षेत्र कह सकते हैं, जिसे आप मंदिर मस्जिद की राजनीति वाला इलाका बता सकते हैं, वहां पर आवाज उठ रही है कि अब महिलाओं को फूलन देवी, जी हां, अब महिलाओं को फूलन देवी बनना पड़ेगा, क्योंकि मणिपुर की घटना के बाद पूरी दुनिया में बवाल मचने के बाद भी महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं। ताज़ा वीडियो मणिपुर से एक ऐसा सामने आया है जिसको लेकर और ज्यादा गुस्सा लोगों के अंदर भड़क उठा है, क्योंकि उसमें बीएसएफ का एक जवान मणिपुर की एक लड़की के साथ दरिंदगी करते हुए दिखाई दे रहा है। कैसे इस पूरे घटनाक्रम को देखा और समझा जा सकता है, जहां रक्षक ही भक्षक बन गया है, और क्या इसके राजनीतिक मायने निकाले जा सकते हैं, हर पहलू से आपको रूबरू कराने की कोशिश करेंगे। बोलती हुई तस्वीरों की जबानी पूरी कहानी के तौर पर चलते हैं खबर की ओर। सबसे पहले आपके सामने एक दिलचस्प वीडियो रखना चाह रहा हूं। न्यूज़ 24 के एक रिपोर्टर हैं जो फील्ड में घूम घूम कर लोगों से पूछते रहते हैं माहौल क्या है, तो उन्होंने एक ऐसे ही आम आदमी से पूछ लिया माहौल क्या है, तो उसने दो लाइनों में इतनी बड़ी बात कह दी है जो बड़े-बड़े पत्रकार, बड़े-बड़े विद्वान नहीं कह पाएंगे शायद।
हाँ, बोलिए।
अभी मणिपुर पर चर्चा हो रही थी तो मुझे एक छोटा सा शेर याद आता है कि जब चुना ही था कत्लेआम का हुनर देखकर, जब चुना ही था कत्लेआम का हुनर देखकर, तो फिर तुम्हें क्यों इतना आश्चर्य है लाशों का शहर देख।
सुन लिया आपने, 2002 के हालात को याद कीजिएगा, वहां के कत्लेआम को याद कीजिएगा, और उसी के बाद आ, सोचिएगा कि कैसे नरेंद्र मोदी की छवि को पूरी दुनिया में बड़ा करने का प्रयास किया गया। तो भैया जिनको उस नरसंहार के बाद चुना गया, आज पूरे देश के अंदर अगर कोई नरसंहार हो रहा है तो कोई अफसोस नहीं होना चाहिए। इसी तरह की बात टीएमसी की सांसद महुआ मोइत्रा पार्लियामेंट में भी कर रही हैं कि आग किसके जरिए लगवाई जा रही है।
टू। सवाल ये नहीं है कि बस्तियां किसने जलाई, सवाल यही है कि पागल के हाथ में माचिस किसने दी। This is a question that India needs to answer. Thank you very much. जय।
सुन लिया आपने महुआ मोइत्रा को, लेकिन गुस्सा सिर्फ महुआ मोइत्रा में नहीं है, देश के अंदर हर महिला में जबरदस्त गुस्सा देखा जा रहा है। मणिपुर को लेकर मिजोरम में लड़कियों ने, महिलाओं ने प्रदर्शन किया और नरेंद्र मोदी जी शेम शेम के नारे लगाए। सुन लीजिए।
लेकिन शर्म नहीं आएगी, आप कितना ही कर लो। ये वो लोग हैं जो इसी राजनीति के दम पर कभी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की हत्या करवा के, कभी बाबरी मस्जिद ढवा के, कभी दंगे करा के, कभी बवाल करा के यहां तक बैठे हैं और इसी के दम पर आगे सत्ता में बैठे रहना चाहते हैं। लेकिन जो जिंदा है वो आवाज उठा रहे हैं। मणिपुर की घटना को लेकर मुंबई की महिलाओं ने कैसे आरएसएस और बीजेपी के बर्बाद होने के नारे लगाए, उन्हीं की जबानी सुन लीजिए। सुन लिया आपने, लेकिन अब इससे आगे जो तस्वीर मैं आपके सामने रखूंगा उसे देखने के बाद शायद आप अपने गिरबान में झांकने को मजबूर हो जाएंगे और सोचेंगे कि अगर ये बुजुर्ग जो सही से चल भी नहीं पा रहा है वो प्रोटेस्ट में शामिल हो रहा है मिजोरम के अंदर, तो हम लोग क्या कर रहे हैं।
Kawng zawh zingah chuan ani hi a upa ber te zing ami ni mai thei a ni. A zahawm khawp mai.
देख लिया आपने, सही से चल नहीं पा रहा है वो बुजुर्ग, लेकिन वो अपनी उपस्थिति दर्ज कराना चाहता है, मणिपुर की बेटियों के साथ जो है वो खड़े दिखना चाहता है और अत्याचारियों के सामने वो डट कर मौजूद रहना चाहता है। अब इसके बाद कुछ और तस्वीरें हैं, उनसे आपको रूबरू कराने का प्रयास करूंगा, क्योंकि बवाल मचा पड़ा है बीएसएफ जवान की वो वीडियो वायरल होने के बाद। हालांकि उस वीडियो की हम पुष्टि नहीं करते हैं।
तो देख लिया आपने, ये बीएसएफ का जवान बताया जा रहा है। इस वीडियो को रीट्वीट किया है, शेयर किया है कांग्रेस की नेता अलका लांबा ने। हम इस वीडियो की पुष्टि नहीं कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो को मणिपुर का ही बताया जा रहा है और बीएसएफ के जवान पर यह आरोप लग रहा है। इससे आप साफ समझ सकते हैं कि पूरी दुनिया में बड़े ही बवाल मचा पड़ा हो, लेकिन रक्षक ही भक्षक बने हुए हैं। अब लोग कह रहे हैं कि भैया ऐसे में फूलन देवी बनना पड़ेगा। तो फूलन देवी की कुछ बातें चल रही हैं और उनसे पूछा जा रहा है कि आप क्या कहना चाहती हैं, तो सुन लीजिए ध्यान से।
आपकी जिंदगी का एक अफसोस।
हाँ, एक अफसोस कि हम मतलब एक गरीब परिवार में हम औरत बन के क्यों पैदा हुए।
आप अगले जन्म में क्या बनना चाहेंगी?
हम अगले जन्म में भले ही जानवर बन जाएं, पर इस तरह की मतलब औरत नहीं बनना चाहेंगे।
सुन लिया आपने, सबसे बड़ा अभिशाप महिला है और गरीब महिला होना उससे भी बड़ा अभिशाप है। इस बात को थोड़ा विस्तार से समझेंगे तो आपके जहन में एक सवाल आएगा कि ब्रजभूषण संस्कारी है, उसके घर की कोई महिला निकल के आई है? भारतीय जनता पार्टी की जितनी सांसद हैं, मंत्री हैं, वो कोई निकल के आई है? कोई नेता निकल के आई? क्योंकि वो बड़े घरों की महिलाएं हैं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है कि मणिपुर में महिलाओं के साथ क्या हुआ है। वो हमेशा से इन महिलाओं के साथ सदियों से जुल्म होता रहा, तब भी कभी नहीं बोलती थी। ये तो दलित या मुस्लिम समाज के लोग ही होते हैं कि अगर उनके परिवार का कोई शख्स कुछ कर देता है गलत तो वो कह देती हैं कि हम इसका अंतिम संस्कार नहीं करेंगे, हम इसकी लाश को लेकर सुपुर्द खाक भी नहीं करेंगे, हम इससे नाता तोड़ देते हैं, लेकिन संस्कारी खड़े रहते हैं। पर अब वो वीडियो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ जिसमें वो मिजोरम की लड़की कह रही है कि आज गाय की इज्जत महिलाओं के मुकाबले ज़्यादा है, वो भी सुन लीजिए।
There is one thing like in a Miss Pageant, I saw that that Arunachali girls, that beautiful one, she asked the Prime Minister to give priority to the women of India instead of the cow. Cow are more precious here in India than women. It is not fair.
You feel angry about it?
Of course, every woman we are angry.
इतना सब कुछ बोला जा रहा है, इतना सब कुछ किया जा रहा है, बर्बाद शेम शेम के नारे लगाए जा रहे हैं, बताया जा रहा है कि गायें तुम्हारे लिए ज़्यादा अच्छी है महिलाओं के मुकाबले, लेकिन संस्कारी सरकार को कोई शर्म नहीं आ रही है क्योंकि वो लोकतंत्र को मानते ही नहीं और लोकतंत्र का सीधा मतलब होता है लोक लाज, शर्म, हया, गैरत, और उसका उन्हें कोई पास नहीं है। वो तो ऐसे ही राजनीति करके यहाँ तक पहुँचे हैं, इसलिए उन्होंने आज़ादी के बाद राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की हत्या करवा दी थी और आज भी उसी सिलसिले को वो बदस्तूर जारी रखे हुए हैं। काश उसी वक्त कांग्रेस ने समझ लिया होता तो आज ये विचारधारा देश पर इस तरीके से हावी ना हुई होती, या देश के लोगों ने ही जान लिया होता कि भाई जो गुजरात में मुसलमानों का कत्लेआम करा रहे हैं वो कल जब सत्ता पर बैठेंगे देश की तो पूरे देश का वो क्या हाल करवा सकते हैं। बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।